हम राजस्थान में यहाँ पे रामगढ़ पंचशीरा जो पचवारा जो घाटी है, इसमें हम आगे थे इन गाँव में। इस गाँव का नाम हो गया रामगढ़। रामगढ़ पचवारा इस गाँव का नाम है और ये दौसा जिले में है। कल रात इस किसान के घर पर आए थे। अब दिन में हम दिखाएँगे क्योंकि रात तो में सारी चीज नहीं दिखी थी। ये यहाँ से इसकी जमीन शुरू होती है इस किसान की। है ये जो पूरा बाउंड्री वाला आप देख रहे हैं, यहाँ से इस किसान की जमीन शुरू होती है। ये बढ़िया इसके यहाँ पे गेहूँ की पैदावार इसका हो रही है। आप आगे को भी चलोगे और ये इसकी करीब करीब 10 एकड़ जमीन इसकी है, जो 7 लाख रुपए का कर्जा इसके ऊपर था और ये 10 एकड़ जमीन इसकी नीलाम करी गई है। ये आप यहाँ पे देखोगे पूरा गाँव और क्षेत्र के लोग हैं। ये इसकी सरसों खड़ी है, ये पूरा खेत इसी का ही है। सरसों इसकी यहाँ पे खड़ी है, बहुत बढ़िया सरसों है। ये सरसों पूरा आ, आ जाएगी अभी फरवरी में लास्ट और अप्रैल, उसमें मार्च में ये सरसों कट जाएगी। इस किसान ने कहा कि मैं अप्रैल के बाद में पैसे जमा कर दूँगा, क्योंकि इनके पिताजी की डेथ हो गई थी, लेन देन वही करते थे। ये यहाँ पे देखोगे तो ये पूरा एक कैंपस भी है इनका, ये यहाँ पे घर है। और यहाँ पे क्या है कि जो घर है वो भी ये अपने खेत में ही बना लेते हैं। यहाँ पे ये पूरा जो इनका घर है, ये आप देखोगे जो घर है इनका, ये महिलाएँ यहाँ पे हैं। ये घर भी आप दिखा दो जरा सा, इसका घर को भी दिखा दोगे तो ये घर भी उसी जमीन में नीलाम करा है जो 7 लाख रुपए के कर्जे में 2 करोड़ की प्रॉपर्टी है ये, और ये घर भी उसी में ही है। ये घर भी नीलाम करा है उन्होंने पूर्ण रूप से। यहाँ पे पूरा गाँव है, ये महिलाएँ उनके परिवार से है, उनके परिवार के तो लोग यहाँ पे नहीं है, शायद ताला लगा हुआ है, वे चले गए। एक बच्ची यहाँ पे जरूर है, कुछ महिलाएँ हैं उनके हैं। और ये आप देखोगे कि 10 एकड़ जमीन किसे कैसे जमीनों को लूटा जाता है किसान की। और ये पूरा जमीन उसका 10 एकड़ का पूरा फार्म है। कुछ जमीन उसकी दूसरी जगह भी सड़क के नजदीक है जो बहुत महँगी है। 2 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी। ये महिलाएँ हैं, इनसे हम बात भी करेंगे। और आप यहीं रहो बेटे, एक बार लो बताओ तो ये तो लोग ना यहाँ पे आते, गाँव के लोग ना आते, और आज इस तरह की राजस्थान में दूसरी जगह भी जमीनों की नीलामी की बात यहाँ पर करी जा रही है। ये पूर्ण रूप से वो है कि इन जमीनों को बैंकों के माध्यम से सरकारें और जो बड़े उद्योगपति हैं वे छीनना चाहते हैं, उनकी नजर देश की जमीन पे है। ये रामगढ़ पचवारा जो घाटी है, ये बहुत उपजाऊ यहाँ की जमीन है। इस जमीन पे बाहर के लोगों की नजरें हैं, उसको खरीदना चाहते हैं, उनको लूटना चाहते हैं। ये बुरा है। ये महिलाएं आपको बता देंगे, लो बेटे बताओ अपनी बात आप रखो, देश समाज सब लोग आपकी बात सुन रहे हैं। ये लो उनको दे दो भाई, आप बताओ जो भी आप कहना चाहते हैं इस पर आप बता सकते हो आप सीधा।
सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि किसानों की ये बात सुनने के लिए और हमारा साथ देने के लिए। दो महीने पहले मेरे काका जी की मौत हो गई थी खेत में, पता नहीं कैसे हुई, यहाँ से सही सलामत गए थे सामने सोने के लिए। फिर सुबह हम चार बजे जाके संभाले थे वहाँ पर, तो वहाँ पर मेरे काका जी की मौत थी। फिर रिपोर्ट रिपोर्ट अभी तक कुछ नहीं आई, जिससे पहले दस बार गाड़ी आगे दबाव डालते, लोन जमा करा, हमने टाइम मांगा था, टाइम नहीं दिया उसने। हमने बोला था कि हमारी फसल कटेगी, हम जमा करवा देंगे, कैसे भी करके जमा करवा देंगे, उन्होंने बिल्कुल भी टाइम नहीं दिया। और नीलामी निकालने के वक्त हमको किसी को भी नहीं बताया गया है कि वहाँ पर आपकी ज़मीन नीलामी हो रही है। और नीलामी से पहले ही हम बोल दिए थे, नीलामी ऐसे बिना बिना पूछताछ के ऐसे नीलामी थोड़ी ना हो सकती है। सात लाख का कर्जा है, एक प्लॉट के बराबर ज़मीन नीलामी हो सकती है। हम मानते हैं हमने कर्ज लिया है उससे, हम उनके ऋणी हैं, लेकिन ये तो नहीं है कि हमको रोड पे लाकर खड़े कर देंगे, ये पूरी ज़मीन नीलामी निकल जाएगी, हमारा घर बार सब उजाड़ देंगे, ये तो नहीं हो सकता। हमारे रहने तक की ज़मीन नहीं छोड़ी उनको पास। एक प्लॉट के बराबर सात लाख यहाँ लेने के लिए अधिकार है। हम भी कुछ हमको संतोष करने के लिए उनको जवाब तो देना चाहिए था। हम गए थे सुबह, भाई ऐसे कैसे हो सकता है, हमारी ज, पूरी जमीन नीलामी क्यों की गई? तो संतुष्टि के लिए जवाब तो होना चाहिए ना उनके पास, हम उनको संतुष्टि करने के लिए जवाब तो देने चाहिए थे ना। फिर ऐसा क्यों कि आपका कुछ नहीं है, आपकी जमीन पूरी नीलामी हो चुकी है, अब तो आपका कुछ नहीं है, अब तो रोड पर आ चुकी है। ऐसे ऐसे कैसे हो सकता है? कौन सा कानून में है ऐसे?
ठीक, अभी इनकी बात आपने सुनी। ये यहाँ पे अगर संगठन मजबूत रहेगा और सरकार उससे अपनी मजबूती से आप बात कहोगे तो पूर्ण होगा। अब ये जमीन जो नीलाम करी थी वो जमीन कैंसिल हो चुकी है और जो आज भी नीलामी होनी थी वो भी पूरे राजस्थान में से उन्होंने कैंसिल करी कि कोई नीलामी नहीं होगी। हम इन मुद्दे पर सरकारों से बैठ के इन इशू पर सब पर बातचीत करेंगे, क्योंकि जब घोषणा पत्र यहाँ पे दिए, जब सरकार यहाँ पे आई चुनाव लड़ने से पहले, तो एक पार्टी ने यहाँ पे घोषणा करी थी कि हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे। उसी मकड़ जाल में ये लोग फंसे हुए हैं। फसलों का दाम अगर ठीक मिल जाए, जो भारत सरकार से एक लड़ाई बड़ी चली है तेरह महीने कि एमएसपी गारंटी कानून मिल जाए तो किसान को कर्जा लेने की जरूरत ही ना पड़े। तो ये लड़ाई आगे भी जारी रहेगी और एमएसपी गारंटी कानून देश में बने, किसानों का कर्जा माफ हो, इन किसानों को सहूलियत दी जाए। इन सारे इशू पे यहाँ पे बातचीत करेंगे और पूरे देश का एक बड़ा इशू है कि किसानों की भूमि नीलामी करी जा रही है, इनको तुरंत रोका जाए पूरे देश भर में। और ये यहाँ के लोग भी अपना संगठित रहे, अपनी बात अपनी आवाज कहें और इनकी बात सुनी जाए। धन्यवाद। राकेश टिकैत, पंचशील घाटी, पंचील और पचवारा एक ही है, पचवारा घाटी रामगढ़।